अब थोड़ा सा डिटेल में भी जान रहे थे, ये तो हमें पता चल गई, लेकिन पॉटरीज कब यूज़ हुई थी, क्या क्या हुआ था, इसके बारे में देख लूँ। सबसे पहले जो न्यूलिथिक एज आती है, जिसे न्यू न्यू मतलब होता है न्यू, ठीक है, लिथिक मतलब होता है स्टोन्स एज आई थी, उसके अंदर पॉटरी का सबसे पहले मेंशन हुआ गया था, जिसके अंदर हैंडमेड पॉटरी को यूज़ करा गया था, ठीक है, और फिर बाद में उसको फुट व्हील मतलब बनाने के लिए जो फुट पैर की सहायता से व्हील पहिए की मदद से पॉटरी बनाई जाती थी। देखो जो कुछ ऐसा होता था। फिर चैल्कोलिथिक में बात करते हैं तो चैल्कोलिथिक में होता था कि है ना पॉटरीज की बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट वेराइटीज़ आई थी, रेड और ब्लैक आई थी, ब्लैक ऑन रेड वेयर आई थी और शाह पॉटरी आई थी। फिर हड़प्पन सिविलाइजेशन आया तो हड़प्पन के अंदर तो पॉलिश्ड आने लग गई थी। फिर ब्यूरल पॉटरीज भी आई थी, ओरछा कलर्ड भी आई थी, ब्लैक ग्रे बर्निश्ड भी आए थे और ब्लैक ऑन रेड, ये सब डिफरेंट डिफरेंट टाइप की थी। वैदिक एज के अंदर आए थे painted painted grey ware, northern black polished ware, megalithic, ये जो फिर मॉडर्न पीरियड के अंदर आई थी, व्हील बिकम यूनिवर्सल हो गया था, यहाँ पे यूज़ करने पर टेक्निक्स यूज़ करने लगी थी, हाईली डेवलप हो गई थी। Northern black polished ware use करने लग गए थे ज़्यादातर। फिर गुप्ता पीरियड के अंदर most distinct class of pottery यहाँ पे यूज़ करी गई थी, जो कि रेड वेयर से बनी हुई थी। यहाँ पे देखो ये इमेज देखो। फिर कुषाण पीरियड में होता है unique red polished ware with the stamp design along with the large number of the dull and the sturdy red ware, कुछ ऐसी आने लगी थी। मतलब जैसे जैसे टाइम बढ़ता जा रहा था वैसे वैसे डेवलपमेंट पॉटरीज के अंदर होता जा रहा था, तो वो सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो मैंने ये चीज़ बता दी आपको। फिर उसके बाद देखो 88 हमने कर लिया था, अब हम आते हैं यहाँ पे 90 क्वेश्चन के अंदर। Which one of the 88 के बाद 89 हमने कर लिया था क्या, एक मिनट में देख लूँ। 89 बता दिया था आपको सुवर्णगिरी, और अभी 90 है। Which one of the following statement with reference to the ancient Indian coin is not correct? Ancient Indian coins के बारे में कौन सा जो रेफरेंस पॉइंट है वो करेक्ट नहीं है। अब देखो, the Indo Greek issued the first coin bearing the name and the image of the rulers, ये चीज़ सही है। मैं ना इसका ये देखो कॉइन्स जो है ना थोड़ा इंपॉर्टेंट है, कॉइन्स के बारे में बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इसलिए मैंने पूरा इसका कटआउट लगा लिया जहाँ से भी मैं चीज़ को बता सकूँ। पहले मैं एक बार आपको बता देती हूँ, जो महाजनपद पीरियड थे ना उसके अंदर सबसे पहले पंचमार्क कॉइन आए थे, मतलब आए थे। इनके अंदर क्या होता था, जो साइज़ और शेप होता था वो डिफाइन नहीं था। डॉक्यूमेंटेड कॉइन फाइव और सिक्स सेंचुरी बीसी के अंदर आए थे, पंचमार्क कॉइन्स थे, ये मैन्युफैक्चरिंग टेक्निक्स थी, ये ब्रॉडली टू पीरियड में थे, जनपदास और स्मॉल लोकल स्टेट्स के अंदर थे। इंपीरियल सेकंड पीरियड जब आए थे मॉडर्न पीरियड के अंदर आए थे, ठीक है। यहाँ पे कौन से nature like sun, various animal motifs, trees और हिल्स होते थे। फिर उसके बाद हम बात करते हैं डायनेस्टिक कॉइन। डायनेस्टिक कॉइन भी सबसे पहले इंडो ग्रीक्स की बात करते हैं। इंडो ग्रीक्स यानी कि आपको पता है कि उस टाइम पे इंडो ग्रीक ग्रीक का इन्फ्लुएंस चल रहा था, तो वहाँ पे गॉड और गॉडेस के फिगर्स थे। फिर शाक्स की बात करते हैं, शाक्स जो थे वो वेस्टर्न क्षत्रप्स के टाइम पे थे। ऑफिशियल कैलेंडर जो ये छोड़ो, शाका पीरियड के अंदर ऑफिशियल कैलेंडर हमारा उसके हिसाब से चलता है, ये सेवेंटी एट ए डी। फिर कुषाण, कुषाण के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे शिवा, मून डेटी, मायरो और बुद्धा के बारे में, बुद्धा कॉइन के अंदर था। फिर एट्रीब्यूटेड टू इनके टाइम पर थे ग्रीक, ये देखो शिवा, बुद्धा, कार्तिकेय, ये ऐसे कुछ टाइप के होते थे। सातवाहन के आए थे तो जो प्रो प्रीडोमिनेटली कॉपर और लेड के थे। Silver issued are also known, silver, silver के कॉइन भी इशू करे गए थे। फिर वेस्टर्न क्षत्रप्स में, अ, ग्रीक और बहमनी खरोष्टी वाज यूज़ करी गई थी लैंग्वेज में जनरली, और यहाँ पे डेट्स भी होती थी, कॉइन्स बियरिंग डेट होती थी वेस्टर्न क्षत्रप्स में, और बुल और hill, elephant and hill common type थे इनके। फिर उसके बाद हम आते हैं यहाँ पर गुप्ता पीरियड में। गुप्ता पीरियड में यहाँ पे क्या होता था, समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त सेकंड और कुमारगुप्त इनके टाइम पे थे। और यहाँ पर मैरिज अलायंस, हॉर्स सेक्रीफाइस और what and for that matter artistic personal accomplishment of the royal members, जो लिरिसिस्ट थे, आर्टिस्ट थे, लॉयन स्लेयर थे, वो सब यूज़ करा गया था। किंग एज अ हॉर्समैन, देखो अगर इसको देखोगे तो यहाँ पे हॉर्स दिख रहा है कुछ, किंग एज अ हॉर्समैन, फिर लॉयन स्लेयर, ये मारते हुए धनुष ले रखा है हाथ के अंदर, तो ये सारे गुप्ता पीरियड के अंदर आए थे। तो ये कॉइन्स के डिफरेंट टाइप है। अब हमसे पूछा गया इनमें से कौन सा गलत है। The Kushan issue the first gold coin, ये चीज़ सही है। The Kushan gold coin were different in the weight from the coins issued by the contemporary Roman empire, ये चीज़ गलत है। The Kushan gold coins have been found from several, ये चीज़ सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है। इसका आंसर वैसे तो डी होना, सी होना चाहिए, क्योंकि कुषाण जो थे उन्होंने सबसे पहले गोल्ड कॉइन को इशू करा था। फिर उसके बाद अब 90 हो गया हमारा, अब 91 से क्वेश्चन करते हैं। ये 91 वाला जो क्वेश्चन है ये बहुत टिपिकल है, एक्चुअली मैंने ये तो मैंने कभी पढ़ा भी नहीं था, बट ठीक है, पता नहीं हिस्ट्री के अंदर ये क्वेश्चंस कहाँ से बनाते हैं। Consider the following statement about the practice of the Vedic sacrifices. The Shrauta Vedic sacrifice involve the use of the three fires, the Grihapatya household fire, Ahavira operational fire and Dakshin Ganga, Dakshini, Dakshini, Dakshin Agni, sorry, Dakshin Agni, southern fire. These fire were supposed to be placed in the pits of different shapes. The Grihapati to be square, ये चीज़ ऐसा कुछ नहीं होता था, ठीक है, ये शायद शेप्स जो है इनके उल्टे दे रखे हैं, ऐसा कुछ था। तो यहाँ पे इसका आंसर क्या हो जाएगा, 1, कि डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की फायर जो होती थी वो यूज़ करी जाती थी। ट्रांस साइबेरियन, ये अभी अपन आगे कर लेते हैं, इस चीज़ को देखो। Trans Siberian railway from Saint Petersburg to Vladivostok does not run. अब देखो डज नॉट रन है ना, ये जो है ना ये रशिया की है, और यहाँ पे देखो ये वाली लाइन्स अगर ये है ना एनसीईआरटी के अंदर ये रूट दे रखा है, क्योंकि ये यहाँ से जाता है और ये लॉन्गेस्ट है, यहाँ से जाके यहाँ से यहाँ से जाता है। अब इसमें से कौन से से नहीं जाता। अब यहाँ पे सबसे पहले देखो अल्ताई पर्वत, तो ये रशिया की इधर से मंगोलिया है, ये देखो ये चाइना है, यहाँ पे मंगोलिया और ये मंगोलिया, तो अल्ताई माउंटेन्स यहाँ पर है, तो ये मंगोलिया के ऊपर से जस्ट यहाँ से कहीं जा रहा है, तो अल्ताई पर्वत से जाएगा, ये चीज़ सही है। फिर उसके बाद है ना यूराल, यूराल माउंटेन्स कहाँ पर आते हैं मैं आपको दिखा देती हूँ। यूराल माउंटेन्स जो होते हैं वो यूरोप और एशिया की बाउंड्री बनाते हैं। यूराल माउंटेन्स के मैंने लिखा नहीं है क्या कहीं? अच्छा शायद मैंने लिखा नहीं है इसमें। फिर ऑब और येंसी नदी, ऑब और येंसी नदी को देख लो। ऑब जो है वो मेजर रिवर है रशिया की, ये वेस्टर्न साइबेरिया के अंदर है टुगेदर विथ, ये चीज़ ठीक है छोड़ो इसको। बस येंसिनी रिवर, ये भी रिवर रशिया के अंदर ही है। और Largest to drain into Arctic Ocean, fifth longest river system है ये। पास कौन सी होती है? राइजिंग इन द मंगोलिया के अंदर राइज होती है और ये पास होती है बैकाल से, लेक बैकाल से, और यहाँ डैम से ड्रेनिंग वाटर, ठीक है, गल्फ ऑफ करा के अंदर जाती है। तो और यहाँ पे देखो ग्रेटर कॉकेशियस, और यहाँ पे क्या है लेसर कॉकेशियस माउंटेन। तो ये अजरबैजान, जॉर्जिया, टर्की यहाँ पर है ये कॉकेशियस माउंटेन। तो ये रशिया, ये टर्की तो यहाँ पे आ गया, टर्की यूरोप, और उधर आ गया कि आपको पता है ना मेजर और माइनर टर्की का जो कॉन्स्टेंटिनोपोल पे लड़ाई हुई थी, ऑटोमन साम्राज्य आ गया था, तो वो टर्की जो है वो यूरोप के साइड में आता है। वैसे तो वो एशिया का पार्ट है लेकिन वो उस साइड आता है। तो ये यहाँ पे इसमें ये वाला गलत हो जाएगा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बी, जबकि यूराल माउंटेन्स जो रशिया और यूरोप की बाउंड्री बनाते हैं, तो ये चीज़ सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अ, ये वाला हो गया क्या, ये हो गया हमारा, ठीक है। Consider the following statement about the barchan. Barchan के बारे में, बारचन से आपको पता होगा कि बारचन ऐसे कुछ कॉन्केव लैंड सैंड ड्यून्स के अंदर बनते हैं हवा के कारण। This landforms are found in the Thar desert, हाँ ठीक है, अ, रेतीले रेगिस्तान के अंदर मिलते हैं। This windward side have concave slope, windward नहीं होता, लीवर्ड साइड होता है। देखो यहाँ से विंड आ रही है तो इस साइड कॉन्केव नहीं होता, इस साइड होता है। यहाँ पे concave slope with maximum height at the centre, maximum height at the centre, ये चीज़ गलत है, कॉन्केव नहीं होता यहाँ पे। Two ends of the barchan are called the horns, हाँ ये इसके हॉर्न्स कहा जाते हैं, तो ये चीज़ सही है। ये भी एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, वहाँ से पढ़ना मिल जाएगा आंसर। तो वन और थ्री इसका सही है, आंसर हो जाएगा सी। अब यहाँ पे देखो, मैं देखो एक बार और, मैं ना बार बार क्यों बोलती जाती हूँ कि एनसीईआरटी से पढ़ना, ये एनसीईआरटी से पढ़ना, मैं इसलिए बोलती हूँ क्योंकि मैंने एनसीईआरटी पढ़ी है और वहाँ पे ये क्वेश्चंस हैं जो मैंने पढ़े हैं, तो ये डायरेक्टली एनसीईआरटी से हैं। तो अगर हमें ज़्यादा सोर्स, वैसे भी एनसीईआरटी तो पढ़नी है, तो जब हमारा काम एनसीईआरटी से पढ़ने के से चल रहा है तो हम बाकी बुक्स क्यों पढ़ें। Geothermal energy can be use to produce electricity और the hot water can be use directly for the industry, agriculture, bathing and bathing and cleaning, ये चीज़ सही है। जियोथर्मल एनर्जी क्या होती है, जो नीचे से निकल रही होती है। Nuclear energy often cheaper than some, ये गलत है। न्यूक्लियर एनर्जी सबसे हाईली कॉस्टली होता है क्योंकि उसको न्यूक्लियर रिएक्टर को कंट्रोल करने के लिए बहुत ज़्यादा, अ, पैसा चाहिए होता है, बहुत ज़्यादा इक्विपमेंट चाहिए होते हैं, तो और अनकंट्रोल्ड हो जाए तो बहुत तबाही मचाता है। तो सेकंड तो गलत है, सेकंड गलत है, यानी ये ऑप्शन, ये ऑप्शन गया। Thermal power station burn fossil fuel to create steams to drive in the turbines, ये टर्बाइंस के भी सही है। तो 94 का 1 और 3 सही है, तो आंसर क्या हो जाएगा सही सी, क्योंकि टर्बाइंस में थर्मल पावर में क्या होता है, कोल को फॉसिल फ्यूल्स या फिर कोल जो होता है उसको कोयले को डाला जाता है और उससे तो बनती है स्टीम। 95 करते हैं, अब थोड़ा सा आगे करेंगे। अब एक और 96 देख लेते हैं। The judgment of the Supreme Court in the People Union for the Civil Liberties versus Union of India is related to 2004 के अंदर जो ये केस आया था ये किससे रिलेटेड है, हमसे ये पूछा गया है। ये ऑप्शन जो है राइट टू इन्फॉर्मेशन से रिलेटेड है, ठीक है। आप देखो यहाँ पे 98, एक मिनट, मेरा ये वाला कौन सा क्वेश्चन है, ये स्टॉकहोम और ये वाला भी मैं करवाती हूँ। 98 होगा शायद, मैंने कर रखा है, एक मिनट। बेसल स्टॉकहोम मैंने नहीं कराया क्या, मैं क्या देख रही हूँ, चलो ठीक है मैं बता ही देती हूँ ना, ऐसे ही बता देती हूँ आपको।
मिनीमेटा किससे है? मर्क्यूरी से, तो इसका तो आंसर थ्री है। बी का आंसर थ्री है, बी का आंसर थ्री है, बी का आंसर थ्री है, तो ये ऑप्शन और ये ऑप्शन गए। फिर उसके बाद हमसे पूछा गया कि स्टॉकहोम और बेसल कन्वेंशन और रोटरडैम कन्वेंशन किससे रिलेटेड है। तो जब हम बात करते हैं तो देखो सबसे पहले तो ये एक से हमें तो ये तो पता चल गया कि आ, हमारे ऑप्शन जो हमारे ऑप्शन दे रखे हैं, ऑप्शन में से हमें पता है कि अच्छा देखो और एक और देखो बेसल कन्वेंशन फोर है, trans boundary movement, trans boundary movement, तो ये भी सही है। फिर उसके बाद हमसे अब हमें दो में डिसाइड करना है कि दो में से कौन कौन सा है, क्योंकि दोनों में ही ऑप्शन वो दे रखे हैं, दो में ऑप्शन हमें वो दे रखे हैं, ठीक है, दो में ऑप्शन दे रखे हैं, तो दो में अब हमें दो में से डिसाइड करना है कि इनमें से कौन सा है। एक मिनट मैं थोड़ा सा ये मैं इसको रब कर देती हूँ क्योंकि मुझे ये चाहिए। अब देखो जो स्टॉकहोम है ना वो persistent pollutant, persistent organic pollutant के बारे में बात करता है और रोटरडैम जो होता है hazardous chemical and pesticides in international trade की बात करता है। तो इसके हिसाब से जो भी ऑप्शन होगा वो देख लेना। ए का कितना है, ए का हमारे पास आया टू, ए का टू, ए का टू, यानी ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका डी, क्योंकि दो मैच हो गए थे ना। देखो थ्री और फोर, थ्री और फोर दोनों में दे रखे हैं। मिनीमेटा मुझे पता है कि मर्क्यूरी पर है, तो इससे मैंने आंसर टिक करा तो इसका आंसर क्या हो गया ये। अब आ जाते हैं हम नाइन्टी सिक्स, नाइन्टी एट पर। नाइन्टी सेवन देख लूँ पहले, नाइन्टी सेवन क्या है। Who among the following deals with habeas corpus, habeas corpus से कौन सा डील करता है, हमसे ये चीज़ पूछा गया है। तो हीबस कॉर्पस से additional district magistrate Jabalpur versus Shrikant Shivkant Shukla वाला जो केस है वो हीबस कॉर्पस से डील करता है। हीबस कॉर्पस कहाँ पर है? आर्टिकल रिट ज्यूरिडिक्शन किसका? आर्टिकल सुप्रीम कोर्ट का कितना है? थर्टी टू, हाई कोर्ट का कितना है? टू टू सिक्स के अंदर। हीबस कॉर्पस क्या होता है? किसी को भी आप न्यायालय में यानी चौबीस घंटे के अंदर आपको किसी भी पर्सन को जिसको आपने जुडिशियल कस्टडी में रखा है उसको आपको न्यायालय के सामने पेश करना ही होगा, आप बिना मतलब किसी को भी नहीं रख सकते। तो ये चीज़ क्या हो जाएगी बी। सबसे पहले मैंने नाम पता है कहाँ सुना था हीबस कॉर्पस का, मुझे पता नहीं था, दृश्यम मूवी में अजय देवगन सबसे फर्स्ट पार्ट में यूज़ करता है हीबस कॉर्पस का। अब आते हैं उसके बाद नाइन्टी सेवन हो गया हमारा, नाइन्टी, नाइन्टी सेवन हो गया, नाइन्टी, नाइन्टी एट देखते हैं। इनमें से पूछा है कि कौन सा सही नहीं है, which one is not correct. High court का थ्री टू टू सिक्स पावर है। अब देखो यहाँ पर नाइन्टी एट में हमसे पूछा गया है कि कौन सा इसका करेक्ट नहीं है, तो पहले तो मैं आपको थ्री, अभी आर्टिकल थर्टी टू और टू टू सिक्स की बात हुई थी। थर्टी टू फंडामेंटल राइट है, इज अ कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है। Article thirty two suspend if the emergency has been declared by president, ये कैन, ये can not be suspend at the time of emergency. Article thirty two has a narrow scope is applicable only in case of violation of fundamental rights. Article two two six can be broader scope as at as it is applicable not only in the case of the violation of the human right, fundamental right, but also a legal right. Article 32 और 36 में सबसे बड़ा यही चीज़ है कि जो आर्टिकल 32 है फंडामेंटल राइट के लिए होता है और जो, अ, 226 है वो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है। यानी कि आप फंडामेंटल राइट आर्टिकल 32 के अंदर सुप्रीम कोर्ट जा सकते हो, लेकिन 226 के अंदर आप हाई कोर्ट जा सकते हो, ठीक है। और ये ओनली ये कब लगता है, जब सिर्फ फंडामेंटल राइट का वायलेशन हुआ, लेकिन ये दूसरे लीगल केसेस में भी 226 लग सकता है, ठीक है। Article 32 empower the Supreme Court to issue writs all over the India. Therefore, the Supreme Court has a broader territorial jurisdiction. ठीक है। Article 226 empowers High Court to issue a writ in its own local, यानी अगर वो गुजरात का है तो गुजरात में लगाएगा, अगर वो राजस्थान का है तो वो राजस्थान में लगाएगा। Therefore high courts have narrow territorial jurisdiction as compare to Supreme Court. Article 32 is a fundamental right, the same can not be refused by the Supreme Court. Article 226 confer discretionary power to the High Court, which means that means it is at the discretionary of the High Court to issue a writ or not. ये उसकी मर्जी है कि उसको इशू करना है या फिर नहीं होता। फंडामेंटल राइट पर है तो वो इशू, अ, सुप्रीम कोर्ट इस पर सुनवाई करने से मना नहीं कर सकता, लेकिन यहाँ पे क्या होता है, डिस्क्रिशनरी पावर होता है सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट का 226 के अंदर कि वो मना कर सकता है, ठीक है। ये रिट है या नहीं, अब इसमें से पूछा गया it can be issue not पूछा है, नॉट करेक्ट कौन सा है। It can be issue writ of the habeas corpus mandamus quo warranto, ये चीज़ सही है। Writ can be issue to enforce any right conferred by the part third and for any other purpose, ये भी सही है, फंडामेंटल राइट आता है पार्ट थर्ड में। This power can regulate the power conferred on the Supreme Court under, ये गलत है। क्या ये सुप्रीम कोर्ट का पावर खत्म करता है? सुप्रीम कोर्ट सर्वोच्च न्यायालय है, उसका पावर कोई भी आर्टिकल कोई भी चीज़ खत्म नहीं कर सकती। सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट का कोई भी जजमेंट हो उसके ऊपर सुप्रीम है, सबसे पहले सुप्रीम रहेगा। तो ये आर्टिकल या फिर कोई भी ऐसा आर्टिकल नहीं है जो हाई कोर्ट को पावर एक्स्ट्रा ज़रूर दे सकता है, लेकिन सुप्रीम पावर हमेशा किसके पास रहेगी? सुप्रीम कोर्ट के पास। तो इसका आंसर क्या है? C. Writ jurisdiction can be issued to any authority, ये चीज़ सही है, किसी को भी इशू करी जा सकती है जो उसके अंदर हो। Which among the following is not correct, इनमें से कौन सा करेक्ट नहीं है? हमसे 99 के बारे में पूछा गया कि इनमें से कौन सी चीज़ करेक्ट नहीं है। अब देखते हैं। Legalization on the criminal law barring exception is an a subject under the concurrent list. Bankruptcy and the insolvency are the subject under concurrent list. Interstate trade and commerce is a subject of the state list. ये गलत है क्योंकि हमसे पूछा है नॉट करेक्ट। देखो ये वाला जो क्वेश्चन है ना, ये आपका क्वेश्चन जो है ना, ये तुक्के से निकलेगा। तुक्के से, क्योंकि आप जो कौन-कौन से मैटर्स, कौन-कौन से एलिमेंट है जो स्टेट लिस्ट में, कॉन्करेंट लिस्ट में और, अ, सेवन शेड्यूल के अंदर कौन कौन से जो है 57 60 आर्टिकल्स आप नहीं पढ़ सकते, पूरी याद नहीं कर सकते कौन कौन से सेंटर में। अब आपको थोड़ा सा यहाँ पे तुक्का दिमाग का यूज़ करना होगा कि इंटर स्टेट में ट्रेड हो रहा है, कॉमर्स हो रहा है, तो वो स्टेट लिस्ट में कैसे आएगा? वो सेंटर के पास पावर है ना। राजस्थान गुजरात के साथ कर रहा है, राजस्थान हरियाणा के साथ कर रहा है, पंजाब जम्मू कश्मीर के साथ ट्रेड कर रहा है, तो दोनों स्टेट जो है उस पर सुप्रीम पावर किसका रहेगा? सेंटर के पास रहेगा। इंटर स्टेट ट्रेड और कॉमर्स पे हमेशा कौन किसके अंदर रहेगी? वो सेंट्रल में रहेगी या फिर कॉन्करेंट लिस्ट में रहेगा, वो कभी भी उसमें नहीं रहेगा। तो ये चीज़ स्टेट में तो नहीं हो सकता, तो ये चीज़ गलत हो जाएगी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी।
बेसल कन्वेंशन, रोटरडैम अभी अपन ने पढ़ा है, और स्टॉकहोम, ये किससे रिलेटेड है? कंजर्वेशन ऑफ वेटलैंड से नहीं है, रिवर से नहीं है, प्रिजनर से भी नहीं है, मैनेजमेंट ऑफ द पॉल्यूटेंट्स। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी। अभी बताया था इससे पहले वाला क्वेश्चन, शायद 97 था। अब देखो इससे पहले ये वाला question, which one of the following is not correct about the mother absolute affection programme. Mother absolute affection programme के बारे में ऐसा कौन सी चीज़ है जो करेक्ट नहीं है कि हमसे पूछा गया है। ये वाला जो क्वेश्चन है, allow all pregnant women to absolutely free and no expense delivery in the public health, ये चीज़ गलत है, मतलब ये सही है। Provide assured comprehensive and the quality antenatal care, ये गलत है। Promote undiluted focus on breast feeding, ये भी चीज़ गलत है। Provide medical and nutritional care, ये चीज़ सही है। फोर्थ तो सही है तो फोर्थ ऑप्शन गलत हो जाएगा, ये भी गलत हो जाएगा, आंसर क्या आ जाएगा इसका बी। ये कर, मतलब एक स्कीम था जो अभी, ये पुरानी स्कीम है, शायद 2016 की है शायद ये स्कीम, और इसके बारे में अभी पूछा था क्योंकि ये ऐसे न्यूज़ में आई थी scheme. Which one of the following statement right to information वाली ये चीज़ है। अब देखो यहाँ पे क्या हो रहा है कि there shall not be not, देखो यहाँ पे ना राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट में अभी अमेंडमेंट हो चुका है, लेकिन ये 2005 की बात कर रहा है, यानी इनिशियल जो था, इनिशियल स्टेट के अंदर था। There shall be a not more than 12 members information commission, ये चीज़ गलत है। The information commissioner hold office for the term of the 5 year, ये चीज़ सही है, लेकिन अभी वो 3 ईयर्स कर दिया है, लेकिन उस टाइम पे 5 थी। The chief information commissioner is eligible for reappointment नहीं होता, तो ये चीज़ इसका आंसर क्या हो जाएगा, ओनली बी। तो ये वाला वापस से वही लक्ष्मीकांत, पॉलिटिकली लक्ष्मीकांत बाइबल है, सही कहते हैं लोग। Who among the following was the first pro tem speaker, ऐसे प्रोटम स्पीकर थे जो, अ, लोकसभा के स्पीकर बने थे। प्रोटम स्पीकर क्या होते हैं, पढ़ोगे पार्लियामेंट चैप्टर उसमें पता चल जाएगा। इसका आंसर है सोमनाथ चैटर्जी। ये थोड़ा सा हार्ड था, ये क्वेश्चन हार्ड नहीं था एक्चुअली, फैक्ट बेस्ड था और ये हार्ड नहीं, बहुत हार्ड था क्योंकि मुझे भी नहीं पता, ये मुझे भी नहीं पता यार कौन पढ़ता है ये सब चीज़ें ना। अ, देखो अब सबसे पहले ना Basel convention, Rotterdam convention, Stockholm, ये हमने आंसर देख लिया है, लेकिन मैं इसका बता देती हूँ। सबसे पहले कन्वेंशन जब भी आएंगे आपको क्या क्या चीज़ें प्रिपेयर करनी होती है। सबसे पहले कन्वेंशन लीगली बाइंडिंग है या नहीं है, इंडिया उसका, इंडिया ने उसे रेक्टिफाई कर रखा है या फिर उसका सिग्नेटरी है, ये कौन से सीओपी के अंदर अडॉप्ट करा गया था और ये किससे रिलेटेड है, ठीक है। ये 3 या 4 चीज़ें आपको हमेशा पता होनी चाहिए हर चीज़ के बारे में। बेसल कन्वेंशन अडॉप्ट करा था मार्च 22 1989 के अंदर करा गया था, फोर्स में कब आया, 1992 के अंदर आया था। इंटरनेशनल ट्रीटी है hazardous movement, movement of the hazardous waste between the country. Stockholm के बारे में बात करते हैं, ये मई 2004 के अंदर आया था। एलिमिनेशन और restrict the persistent organic pollutant, POP के बारे में बात करी गई थी। 12 पीओपी इन्होंने इनिशियली बात करी गई थी, जिसे 3 कैटेगरी में इन्होंने डिवाइड करा था, पेस्टिसाइड, इंडस्ट्रियल केमिकल्स और बाय प्रोडक्ट्स में। फिर उसके बाद बात करते हैं बेसल रोटरडैम। रोटरडैम जो होता है वो 2004 के अंदर आया था और ये किससे होता है, ये लीगली बाइंडिंग है। ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो लीगली बाइंडिंग है या नहीं है, ये हमेशा याद करना, ठीक है। और यहाँ पे क्या होता है, कन्वेंशन जो होता है इंडिया ने कब इसको एक्सेप्ट करा था, 2006 में, और ये क्या करता है, promote certain chemical hazardous chemicals in order to protect human health and environment from potential harm. तो ये भी उससे रिलेटेड है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अ, ये तो हो गया अपना।
अच्छा ये तो हो ही चुका था ना, ये मैं एक्सप्लेन करने लग गई थी। अब देखो यहाँ पे क्या और जैनिज्म के बारे में क्वेश्चन पूछा गया है। वर्धमान महावीर, ये देखो ये वाला जो क्वेश्चन अपन ने पहले पढ़ा था ना, उसी का एक्सप्लेनेशन मैंने यहाँ पे लगा रखा था। अब यहाँ पे देखो वर्धमान वर्धमान महावीर ने जिम्बिका ग्राम नगर के बाहर त्रिजुपालिका नदी के तट पर और साग समाग नामक गृह स्वामी के क्षेत्र में कैवल्य ज्ञान की प्राप्ति करी थी, ये चीज़ सही है। इस अवस्था जब कर्म तत्व वास्तव में जीव की दिशा में से मानने के लिए प्रभावित होने लगता है उसे आसत्व कहते हैं, ये गलत है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ओनली बी। अब देखो यहाँ पे पुजुपाली कपास के सूत को, नुलियम कपास के धागे पर, तारी कदमई रेशमी के कपड़ों पर और सेला रेशम के धागों पर, ये सारी चीज़ें पता करनी है कि ये जो टैक्स लगाए जाते थे ये इनके नाम थे और ये कब लगाए जाते थे। ये देख लो, ये थोड़ा सा, ये थोड़ा सा नहीं, ये बहुत हार्ड क्वेश्चन है। ये देखो यहाँ पे, ये मैंने इस चीज़ मुस्लिम पे जो लगाया जाता है उसे सेला कहा जाता था। नुलियम जो होता था वो कॉटन थ्रेड पे लगाया जाता था, ठीक है, नुलियम कॉटन थ्रेड पे लगाया जाता था, ये सेला इस पे नहीं लगाया जाता, सिल्क थ्रेड पे नहीं लगाया जाता था। और फिर हमारे पास एक और है, इसको देख लेते हैं, पुंजुपाली, ये टैक्स ऑन कॉटन यान, तो ये भी सही है, टैक्स ऑन कॉटन यान ये भी सही है। तो फर्स्ट और सेकंड सही है, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, बी ऑप्शन, ठीक है। अब नेक्स्ट वाला देखते हैं, एक मिनट यार, ये 105 है ना, ठीक है, 105 हो गया, 105 हो गया। अब लॉयन कैपिटल पे पूछा गया है, लॉयन कैपिटल पे पूछा गया है कि लॉयन कैपिटल पे कौन कौन सा नॉट फोर नोबल एनिमल्स में से कौन सा नहीं है। इसको ऐसे याद कर लो, भेल, तो भेल जो है ना, ये तो बुल, ये हॉर्स, ये एलिफेंट और ये लॉयन है। अब इसमें से देखो डियर है क्या नहीं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए, डियर उसमें प्रेजेंट नहीं है। अब देखो ये वाला जो है ना वीडियो मैंने पहले बना दिया था, तो उसमें वॉइस रिकॉर्ड नहीं हुई थी, तो इसलिए मुझे ये वापस से बनाना पड़ रहा है। अब यहाँ पे देखो एशियाटिक लॉयन, इसलिए मैंने कहीं कहीं पे क्वेश्चन स्टिक होंगे। सिम्बायोटिक जो लाइन है वो किसको बताता है, पावर को, करेज को, कॉन्फिडेंस को, प्राइड को। बुद्धा धर्मचक्र पर 24 स्पोक्स हैं। बुल जो होता है हार्डवर्क के लिए, हॉर्स जो है वो लॉयल्टी, स्पीड और एनर्जी के लिए। अब यहाँ पे आते हैं सबसे पहले the ruler Vindhya Shakti. During this period precedes the Gupta age is associated with. Gupta age के अंदर जो विंध्या शक्ति था वो किससे एसोसिएटेड है, वो वाकटका। ये बहुत हार्ड क्वेश्चन है, नॉर्मली हमें नहीं पता होता रूलर किससे एसोसिएटेड है, जो फेमस होते हैं उनके बारे में ही पता होता है, लेकिन ये वाकटका से है, इसका आंसर ये। The ancient Indian medical treatise for horses called Ashwashastra is attributed to which one of the following person. इसका है द सेज सलीहोत्रा। सलीहोत्रा ये एक वेटेरियन थे, जैसे सुश्रुत चिकित्सक कहते ना, तो वेटेरियन यानी जानवरों के डॉक्टर थे, तो वहाँ पे अश्वशास्त्रा के बारे में बात करी गई थी। The celebrated group of poet in medieval Mathura and the Vrindavan called the Ashtachhap were the successor of which one of the following medieval Bhakti saint. उसका आंसर है Surdas of Braj region. Braj region के जो सूरदास थे उनके बारे में, उनके जो जो सक्सेसर आए थे, उनके जो शिष्य आए थे, उनको अष्टछाप कहा जाता था। लेटराइट सॉइल ज्योग्राफी का चैप्टर है, eleven chapter NCERT. Laterite soil is found in the high altitude, Himalaya गलत है। फर्टाइल सॉइल होती है, ये भी गलत है, क्योंकि वहाँ पे सबसे ज़्यादा लीचिंग होती है, इसलिए वहाँ पे वो फर्टाइल नहीं होती। पुअर होती है नाइट्रोजन में, पोटाश में और ऑर्गेनिक मैटर में, ये सही है। It is a red colour soil due to presence of iron oxide, ये भी सही है। तो इसका आंसर है थ्री और फोर, तो इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पे सी। नेक्स्ट करते हैं, ये चीज़ मैंने अभी आपको बता दी थी। आप देखो, which one of the following statement about the ragi crop grown in the India is correct. It is a millet crop grown, ये भी सही है कि जो ड्रायर प्लेसेस होते हैं साउथ इंडिया में ये बोई जाती है। जो राबी क्रॉप होती है sown between November and March, rabi जो होती है ना वो खारिफ क्रॉप होती है, तो वो नवंबर और मार्च में ग्रोन नहीं करी जाती, वो खारिफ है ना कि रा, राबी। रागी जो है वो खारिफ क्रॉप है, खारिफ क्रॉप है ना कि रागी, तो गलत है ये वाला। It is a rainfed crop grown on the red light black and sandy loam soil, ये चीज़ सही है, ये भी सही है। It's a grown between twenty degree Celsius, तो ये भी सही है। अब देखो एक चीज़ मैं बताती हूँ, यहाँ पे करेक्ट पूछा है, करेक्ट में ये ए सी और डी तीनों ही करेक्ट है, लेकिन अब हमें रॉन्ग तो पूछा नहीं है, शायद इस क्वेश्चन के अंदर मिस्टेक है। अब यूपीएससी से क्या मानता है ये उस पर डिपेंड करता है, क्योंकि ऑप्शन भी देखो वन टू थ्री नहीं है, ए बी सी डी नहीं है, इसमें आंसर डायरेक्टली नॉट होना चाहिए था, ऑप्शन में मिसप्रिंट है ये, तो इसका आंसर होना चाहिए था वैसे तो बी अगर ये नॉट होता तो, लेकिन अगर करेक्ट है तो इसका आंसर होना चाहिए ए सी और D. Consider the following statement about the rock structure. Rock structure के बारे में कौन सी चीज़ सही है? Conglomerates are the classical sedimentary rocks, ये चीज़ सही है। स्लेट नॉन क्लासिक सेडिमेंट्री होता है, ये भी सही है। Granite is a plutonic igneous rock, ये भी सही है। Basalt is extrusive igneous rock, ये भी सही है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, एक minute, slate non classic sedimentary rock नहीं होता, सॉरी मैंने गलत, क्लासिक होता है, नॉन क्लासिक नहीं होता, तो ये चीज़ गलत है, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारे पास D, option one three and four. अब देखो रामसर वेटलैंड साइट के बारे में पूछा गया है, तो Gahirmatha is a habitat of olive, ये सही है। गहिरमाथा सबको पता है उड़ीसा के अंदर ना नेस्टिंग साइट है वहाँ पर। Chilka lake habitat of the Irrawaddy dolphin, ये भी सही है, फ्लैगशिप स्पीशीज है, ये भी पता है। नल सरोवर वेटलैंड हैबिटेट है wild Indian, Indian wild ass का, ये भी सही है। Tissomurari wetland is a habitat and a breeding ground for the black crane necked crane, ये भी सही है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा डी, तीनों ही सही है। देखो इस बार के क्वेश्चंस थोड़े से टिपिकल हैं, कुछ क्वेश्चंस टिपिकल हैं। अब नॉर्मली हम ये चीज़ें ध्यान नहीं रखते ना कौन कहाँ का है फेमस, हम बस ये पता कर लीजिए ये लेक है तो ये कहाँ पर है, लेकिन हम ये सारी चीज़ें पता नहीं करते। ठीक है, कुछ क्वेश्चन हार्ड हैं तो कुछ क्वेश्चन जितना पेपर हार्ड होता है उतना ही कट ऑफ भी नीचे जाता है। और which one of the following soil formation process हमसे पूछी गई है कि कौन सी सही है। फुमडीज़ के बारे में, फुमडीज़ मैंने एक डॉक्यूमेंट्री देखी थी, फुमडीज़ जो होते हैं वहाँ पे ना स्कूल भी फ्लोटिंग मतलब फ्लोट करता रहता है। कितने मज़े आते होंगे ना कि आप तैर भी रहे हो और पढ़ भी रहे हो, मतलब पढ़ते पढ़ते तैरने, मेरा तो ध्यान तैरने में ही रह जाता है, मतलब तैरना इन द सेंस वो मूव करता रहता है। फुमडीज़ जो होती हैं वो लेक के अंदर मूव करती जाती हैं, लेकिन उन्होंने पूछा है इस क्वेश्चन के अंदर ये जो फुमडीज़ का निर्माण हुआ है लोकटक लेक में मणिपुर में, वो किस पे हुआ है, मतलब किस प्रोसेस के कारण हुआ है, तो इसका आंसर है ग्लीजाइजेशन। मैं ये सारी प्रोसेस एक बार आपको समझा देती हूँ वन वन फोर के अंदर। देखो मैंने टिक कर रखा, मैंने बोला ना ग्लीजाइजेशन, मैंने पहले भी वीडियो बनाया था। लेटराइजेशन जो होता है ना, इसके अंदर क्या होता है, केमिकल प्रोसेस होती है जिसके अंदर सॉइल का फॉर्मेशन होता है और केमिकल वेदरिंग के कारण। पॉडजोलाइजेशन जो होता है वो उसके अंदर क्या होता है, लीचिंग बहुत ज़्यादा हो जाती है, जब एक्सेसिव लीचिंग होती है उसे पॉडजोलाइजेशन कहते हैं। कैल्सिफिकेशन क्या होता है, कैल्सिफिकेशन के अंदर कैल्शियम का बनना होता है, ठीक है। और ग्लीजाइजेशन क्या होता है, इसमें सॉइल का फॉर्मेशन होता है जहाँ पर मॉइस्ट और cool and cold climatic condition में होता है। एक लाइन ऑफ प्रोसेस होती है जो एक टाइप का इन्वायरमेंट के अंदर फॉर्म हो रही होती है। Evolution of the typical characteristics of the soil is called pedogenic regime. एक सॉइल की पर्टिकुलर कैरेक्टरिस्टिक्स इन्वायरमेंट मिलने से जो फॉर्मेशन होता है उसको बोलते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी। अब नेक्स्ट देखो, which one of the following statement about the spring tide. Spring tide के बारे में बहुत क्या करेक्ट है। स्प्रिंग टाइड का पहले भी क्वेश्चन पीवाईक्यू में आया हुआ है, तो वहाँ पे मैंने ये चीज़ एक्सप्लेन करी थी स्प्रिंग और नीप टाइड क्या होती है। तो इसका आंसर हो जाएगा high tide is higher than the average high tide और low tide is lower than the low tide. तो आंसर है सी। क्रिकेट टूर्नामेंट आईपीएल के बारे में पूछा गया है, क्रिकेट के फैन जो भी हैं। Two teams won the tournament, Mumbai Indians और Chennai Super Kings. Chennai Super Kings remained runner up in the five edition, ये भी सही है। On three occasion the final was played abroad, ये भी सही है, 2009 के अंदर हुआ था। साउथ अफ्रीका में 2014 में हुआ था, 2020 में हुआ था कोविड के कारण यूएई में। यहाँ पे शायद यूएई है और यहाँ पे जो है वो आ, ये क्या चीज़ बोली थी, साउथ अफ्रीका के अंदर है। तो ये तीनों ही सही है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए। नेक्स्ट देखते हैं, Khelo India. Khelo India consider the following statement about the Khelo India university game. Khelo India first edition Orissa में हुआ था, ये चीज़ सही है। The name of the mascot Jeetu था, ये भी सही है। द फर्स्ट एडिशन पोस्टपोन नहीं हुआ था, हुआ है उड़ीसा में, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, वन और टू। अजय वॉरियर किसके साथ होती है? Biennial training exercise Indian army की किसके साथ होती है? यूनाइटेड किंगडम के साथ। The journey of the first phase of the Sagar Parikrama Yatra and initiative of the government of India was started from, कहाँ से स्टार्ट करी गई थी? ये शायद गुजरात से स्टार्ट करी गई थी। एनुअल खीर भवानी मेला कहाँ पे ऑर्गेनाइज होता है? कश्मीर वैली के अंदर ऑर्गेनाइज होता है। उसके बाद नेक्स्ट वाले देखो यहाँ पे, NISAR satellite is manufactured jointly by the National Aeronautical and Space Administration NASA के द्वारा, इसरो और नासा की हेल्प से बनी है। ऑपरेशन कावेरी, ऑपरेशन कावेरी किसके साथ हुआ था? ये ऑपरेशन मैं अभी आपको बता देती हूँ कि ऑपरेशन कौन कौन से ऑपरेशन किसके साथ हुए थे। फिर उसके बाद रेल विकास निगम, ये शायद नवरत्ना बनी है C P C P S E, अभी रिसेंटली बनी होगी इसलिए शायद ये न्यूज़ में है, एक बार ये चेक कर लेना, ठीक है। एरावत परम, परम जैसे आगे सुपर कंप्यूटर्स का नाम है तो इसका आंसर होगा super computer of India. Which one of the following naval ship has recently concluding a सत्रह हज़ार nautical mile trans ocean intercontinental voyage पे कौन निकली थी? I N S V Tarini. I N S V Tarini जो थी वो सबसे पहले फीमेल्स की, आई थिंक ऐसा कुछ न्यूज़ में था कि ये फीमेल्स की है और वहाँ से ये निकली थी, ठीक है। तो उसके बारे में पूछा गया है। चलो अब मैं थोड़े से ना I N S Tarini मेरे को थोड़ा सा इतना क्लियर नहीं है, याद भी नहीं है, मतलब सच बोलूँ तो अभी याद नहीं है, पढ़ा था बहुत पहले कि फीमेल्स वॉयज पे निकलेंगी कुछ ऐसा। चलो मैं अब थोड़ा सा बता देती हूँ। ये ऑपरेशंस जो चलाए गए थे इंडियन सिटीजन्स को वापस से भारत लाने के लिए, कुवैत से चलाया गया था एयरलिफ्ट, ठीक है, ये याद कर लेना पहला। दूसरा यूक्रेन से चलाया गया था गंगा, ऑपरेशन गंगा। सूडान, अभी सूडान के बारे में पूछा था ना, कावेरी, कावेरी, ठीक है। फोर्थ ऑप्शन, फोर्थ जो हमारा चलाया गया था अफगानिस्तान से, अफगानिस्तान से अभी चलाया है और वो है देवी शक्ति, देवी शक्ति, ठीक है। उसके बाद फिफ्थ लिखो, फिफ्थ लिख लेना ये कहाँ पे भी, सीरिया, सीरिया से चलाया गया था दोस्त, ऑपरेशन दोस्त। फिर उसके बाद एक और लिख लो, सुकून, लेबनान, लेबनान, लेबनान से चलाया गया था सुकून, ऑपरेशन सुकून। फिर उसके बाद एक और लिख लो, यमन, यमन से चलाया गया था ऑपरेशन राहत। जितने भी इंडियन सिटीजन्स यहाँ पे भी यूक्रेन वॉर वगैरह या फिर कोई भी क्राइसिस कंट्री होती है, वहाँ से इंडियन सिटीजन्स को निकालने के लिए जो ऑपरेशन चलाए जाते हैं वो यहाँ पे होते हैं, ठीक है। 2003, अ, 2023 का हमने यहाँ पे क्वेश्चंस कर लिए। हमने जितने क्वेश्चंस करे हमने कहाँ से करे थे, 2014 से 2023 तक सारे पेपर्स कंप्लीट कर लिए हैं। यहाँ पे हमारे पी वाई क्यू अभी तक के जितने सी ए पी एफ के 2014 से हुए हैं वो पेपर ख़त्म होते हैं। उसके आगे बस यही कि पी वाई क्यू करके ज़रूर जाना, ये आपकी पेपर में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। Thank you and have a nice day. कहीं से भी कर लो, कहीं से भी कर लो, लेकिन पी वाई क्यू छोड़ के मत जाना, ठीक है। Thank you and have a nice day and keep learning, keep studying, क्योंकि कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, ठीक है। बट अपने आप पे सबसे ज़्यादा।